नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश चौक से और आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं KRA क्यों important होता है इंडस्ट्रीज़ में, की responsibility area आखिर क्यों इंपॉर्टेंस होता है इतनी इसकी इंडस्ट्रीज़ के अंदर, उसको समझने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो में भी अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम कुछ पॉइंट्स लेकर आए हैं जिनको कि हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। प्रमोट्स अंडरस्टैंडिंग मीन्स क्या होता है, जब हम किसी एम्प्लॉय को, है ना, जो हमारा फ्रेशर है या एक्सपीरियंस है, जो भी एम्प्लॉय को हमने हायर किया हुआ है, उसको जब उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बताई दी जाती हैं उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में, उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेकर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एम्प्लॉय को बता दी जाती हैं, तो उनको माइंड में क्लियर अंडरस्टैंडिंग रहता है, है ना। फॉर एग्जांपल, जैसे हमने लास्ट में भी एक वीडियो, लास्ट का जो KRA पे वीडियो था उसमें भी एक एग्जांपल से समझा था कि कोई एक क्वालिटी का पर्सन है जिसको हमने बता दिया कि इनकमिंग मटेरियल में आपको एक्स वाई जेड प्रोडक्ट ही चेक करना है, ओके। तो इससे क्या होगा कि उसको क्लियर अंडरस्टैंडिंग, उसका माइंडसेट हो चुका है कि भाई मेरे को ये ये प्रोडक्ट चेक करना है और इस प्रोडक्ट में ये ये पैरामीटर्स चेक करना है। तो उससे क्या होगा कि वो कहीं भी उलझेगा नहीं, वो अपने काम को बहुत अच्छे से करेगा। तो उससे क्या होगा, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी बिल्डअप हो जाएगी उसकी ना। तो ये एक इसका इंपॉर्टेंस होता है। फिर इसका जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंस आता है वो है मोटिवेट्स एम्प्लॉय। क्या होता है, जैसे ही हम अपने एम्प्लॉय को उनका KRA बता देते हैं कि आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ये ड्यूटीज़ है ना, तो फिर वो काम को बहुत अच्छी तरह से करते हैं, है ना, काम को बहुत अच्छी तरह से करते हैं। और KRA से क्या होता है कि हम उस काम को मेज़र भी कर सकते हैं, है ना। जैसे कोई सुपरवाइज़र है उसके काम को अगर हमको मेज़र करना है, मैनेजर्स या सीनियर मैनेजर्स उसको ईजीली रेक्टिफाई कर सकते हैं, है ना, फाइंड आउट कर सकते हैं कि किसने अच्छे से काम किया है। जैसे कि हम लास्ट एग्जांपल फिर से लेते हैं, है ना, कि अब एक कंपनी में मल्टीपल क्वालिटी पर्सनस होते हैं इनकमिंग के लिए, इन प्रोसेस के लिए, आउटगोइंग के लिए, डिस्पैच के लिए। तो उसमें से क्या होता है कि जब भी कहाँ पर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो हमको पता चल जाएगा कि हमने इस पर्सन को ये टास्क दिया था, उसने अच्छे से नहीं किया, तभी तो लैक हुआ क्वालिटी में, है ना, तभी लैक हुआ ना। तो इससे क्या होगा, जो पर्सन अच्छा काम कर रहा है, जो पर्सन, जो एम्प्लॉय अपने KRA को अच्छे से फुलफिल कर रहा है, तो वो मोटिवेट भी होगा क्योंकि कंपनी उसको रिवॉर्ड करेगी। तो क्या होता है, KRA से एम्प्लॉयज़ भी मोटिवेट होते हैं। इसके बाद जब हमारा नेक्स्ट बेनिफिट आता है, इंपॉर्टेंस आता है, वो है इंक्रीज productivity. जब अपने एम्प्लॉय को उसका KRA बता दिया जाता है तो फिर वो सिर्फ अपने टास्क पर ही फोकस करता है, जो जो उसके की पॉइंट्स हैं, है ना, की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, वो उन्हीं पे फोकस करेगा। इसके साथ क्या होगा, उसकी productivity भी बढ़ जाएगी। वो फालतू की दो तीन चार टास्क एडिशनल रहेंगे उन पे फोकस ना करके जो उनका मेन टास्क है उन्हीं पे फोकस करेगा। इससे उसकी productivity बहुत ज़्यादा इंप्रूव होती है, है ना। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंस आता है वो है encourage, sorry encourage time management. जब हम अपने KRA बता दिया गया है तो डेफिनेटली है कि उसको पता है कि भाई मेरे पास इतना ही टाइम बाउंड है, है ना, और मुझे इतने इतने पार्ट्स चेक करने हैं, तो वो अपने टाइम को भी मैनेज करेगा। हो सकता है कि उसके पास हंड्रेड पीसेस हों एक घंटे में चेक करने के लिए, है ना, और सारे के सारे पीसेस चेक करने हो, तो क्या अपने टाइम को उसी तरह से मैनेज करेगा कि वो with in a time period अपने टास्क को फुलफिल कर पाए, है ना दोस्तों।
इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट Importance आता है वो इम्प्रूव्स एम्प्लॉय satisfaction. जब अपने के एम्प्लॉय को हमने KRA दे दिया गया है, है ना, वो अपने टास्क को अच्छे से कर रहा है, कंपनी भी उसको मोटिवेट कर रही है कि आप अच्छे से टास्क कर रहे हो, फिर उसकी productivity भी बढ़ रही है, तो उसका satisfaction भी इंक्रीज़ होगा ना इससे, है ना। तो वो क्या है, एम्प्लॉय जो भी रहेगा वो अपनी कंपनी के लिए लॉयल रहेगा, है ना, साथ में वो सेटिस्फाइड रहेगा और वो काम को और अच्छी तरह से करेगा, अपने टास्क में भी इम्प्रूवमेंट लेकर आएगा, साथ ही साथ और काइजन वगैरह करेगा, फाइव एस करेगा, जो भी उसको ठीक लगेगा अपने KRA को कंप्लीट फुलफिल करने के लिए वो सारी चीज़ें करेगा और अपनी जॉब से वो सेटिस्फाइड रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है Importance आपने अच्छी तरह से समझा होगा। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई चेन पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। Thank you friends, thanks for watching.